हेलो, स्वागत है दोस्तों आपका फिर से हमारे YouTube channel up to date government job पर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, NHRC की तरफ से भर्ती निकाली गई है। MTS ड्राइवर, स्टेनोग्राफर और काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ निकाली गई है। और अंतिम तिथि की बात करें तो 22 फरवरी 2021 तक इसके आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। 10वीं पास और 12वीं पास दोनों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। कोई फीस नहीं है सभी कैंडिडेट्स के लिए, कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, डायरेक्ट इंटरव्यू के बिहाफ पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। भारत के सभी राज्यों से आप इसमें आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। ऑल इंडिया जॉब है, महिला और पुरुष दोनों इसके लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपको वैकेंसी के बारे में सारी जानकारी मिल सके। और इसका नोटिफिकेशन का डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और इससे पहले यदि आपने हमारा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही कहीं नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद। तो दोस्तों ये रहा notification national human right commission यानी NHRC की तरफ से भर्ती निकाली गई है। और यहाँ पर आपको काफ़ी सारी वैकेंसीज दी हुई है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड 2 की भी यहाँ पर वैकेंसी है, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, स्टाफ कार ड्राइवर की वैकेंसी है। और सैलरी की बात करें स्टाफ कार ड्राइवर की तो 19,900 से लेकर 63,200 रुपये के बीच में महीने की सैलरी रखी गई है। वैसे ही असिस्टेंट लाइब्रेरियन और स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की बात करें तो यहाँ पर 25,500 से लेकर 81,100 रुपये की सैलरी महीने में दी जाएगी। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और नोटिफिकेशन का डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात कर लेते हैं तो national human right commission of India यानी NHRC की तरफ से भर्ती निकाली गई है। ऑल अक्रॉस इंडिया जॉब है, भारत के किसी भी राज्य से आप इसमें आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। और पोस्ट की बात करें तो stenographer grade D, staff car driver, librarian, junior translator, senior translator और काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पर निकाली गई है। महिला और पुरुष दोनों इसके लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। चलिए इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो स्टार्टिंग डेट 23 जनवरी 2021 रखी गई है और लास्ट डेट 22 फरवरी 2021, यानी इसका आवेदन फॉर्म 23 जनवरी 2021 से जारी हो चुका है और लास्ट डेट 22 फरवरी 2021 तक इसके आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। तो यदि आपने अभी तक इसका फॉर्म नहीं भरा है तो आप इसका फॉर्म भर दीजिए, क्योंकि लास्ट डेट यहाँ पर 22 फरवरी 2021 रखी गई है। और एप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑफलाइन दिया गया है, तो आपको कैसे इसके लिए अप्लाई करना रहेगा सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के आगे दूंगा, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। आयु सीमा यानी एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो मैक्सिमम एज यहाँ पर 62 वर्ष रखी गई है। 62 वर्ष की उम्र तक आप इसके आवेदन फॉर्म भर सकते हैं।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की यहाँ पर ट्वेल्थ पास योग्यता मांगी गई है और स्टाफ ड्राइवर की बात करें तो केवल दसवीं पास यहाँ पर योग्यता मांगी गई है और बाकी सारी वैकेंसीज के लिए यहाँ पर डिग्री और ग्रेजुएशन मांगी गई है। और सैलरी की बात करें तो मिनिमम सैलरी यहाँ पर 19,900 से शुरुआत करी गई है और मैक्सिमम सैलरी यहाँ पर 2,15,900 तक रखी गई है। मंथली सैलरी आपको दी जाएगी। और आगे की जानकारी के लिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, नोटिफिकेशन के थ्रू भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो डायरेक्ट इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन किया जाएगा, कोई एग्ज़ाम यहाँ पर नहीं होगा। एप्लीकेशन फॉर्म फीस की बात कर लेते हैं तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया, यहाँ पर कोई एप्लीकेशन फॉर्म फीस नहीं रखी गई है सभी कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि एप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑफलाइन दिया गया है। कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना है सारी जानकारी मैं वीडियो के आगे आपको नोटिफिकेशन के थ्रू जानकारी दूंगा। नोट तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और नोटिफिकेशन का डाउनलोडिंग मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और उसी के नीचे ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, जिसकी प्रिंट आउट निकलवा के आपको उसको पूरा फिल करना रहेगा। सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के आगे दूंगा, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों चलिए नोटिफिकेशन की तरफ चल के डिटेल में जानकारी ले लेते हैं। और उससे पहले यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि जैसी कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद। तो ये हम नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी वैकेंसीज दी हुई है, जैसे कि senior superintendent of police और research officer, section officer, senior translator in Hindi और research assistant, junior translator Hindi, stenographer grade D, assistant librarian और स्टाफ कार ड्राइवर। नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको डेट के बारे में जानकारी दी हुई है, जो कि 23 जनवरी 2021 को इसका नोटिफिकेशन जारी हो गया था और नोटिफिकेशन जारी होने के 30 दिन बाद तक यानी 22 फरवरी 2021 तक इसके आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। एप्लीकेशन मोड की बात करें तो एप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑफलाइन दिया गया है। कैसे आपको एप्लीकेशन को फिल करना रहेगा और कैसे अप्लाई करना रहेगा सारी जानकारी वीडियो के आगे दूंगा, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको एजुकेशन और एलिजिबिलिटी के बारे में जानकारी दी हुई है। वैसे ही senior superintendent of police officer की बात करें तो यहाँ पर Indian police service officer who have retired at level of selection grade. तो यहाँ पर retired Indian police service officer के लिए यहाँ पर ये वैकेंसी निकाली गई है और सैलरी इनको दी जाएगी जो कि अठहत्तर हज़ार आठ सौ से लेकर दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये के बीच में आपको मंथली सैलरी दी जाएगी। वैसे ही वैसे ही स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की बात करें तो यहाँ पर आपके ट्वेल्थ पास योग्यता मांगी गई है और टाइपिंग की स्पीड भी आपकी होनी चाहिए। और डिक्टेशन की सबसे पहले बात करें तो 10 मिनट का यहाँ पर डिक्टेशन होगा जिसमें 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए। वैसे ही ट्रांजिशन की बात करें तो यहाँ पर 50 मिनट का ट्रांजिशन का टाइमिंग आपको दिया जाएगा इंग्लिश में। और अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिप्लोमा इन कंप्यूटर कंप्यूटर का कोई बेसिक सर्टिफिकेट होना आपका अनिवार्य है, कोई भी बेसिक सर्टिफिकेट चलेगा। वैसे ही असिस्टेंट लाइब्रेरियन के बारे में भी यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दी हुई है, जिसके अंदर assistant librarian, assistant, upper division clerk और लोअर डिवीज़न क्लर्क ऐसे यहाँ पर आपको पोस्ट दी जाएगी। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो bachelor degree in library science qualification यहाँ मांगी गई है। दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है library under the central government और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। तो यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और कंप्यूटर के अगर नॉलेज है, कंप्यूटर के कोई बेसिक सर्टिफिकेट भी यहाँ पर चलेगा। वैसे ही स्टाफ कार ड्राइवर के लिए यहाँ पर केवल टेंथ पास योग्यता मांगी गई है। मेडिकली फिट होना आपका अनिवार्य है। ड्राइविंग लाइसेंस भी आपके पास होना ज़रूरी है। और यहाँ पर आपको ड्राइविंग और मोटर कार कार को चलाने का यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है कम से कम। तो कार को चलाने का आपका तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है। वैसे ही बाकी के सारी वैकेंसीज के बारे में भी यहाँ पर आपको जानकारी दी हुई है, आप नोट नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इनको पढ़ सकते हैं। वैसे ही सीनियर ट्रांसलेटर के बारे में भी आपको यहाँ पर सैलरी के बारे में जानकारी दी हुई है, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये के बीच में सैलरी आपके रखी गई है और मास्टर डिग्री इनके लिए मांगी गई है। तो वैसे ही आप बाकी सारी वैकेंसीज के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड करके। और एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम यहाँ पर बासठ वर्ष की एज लिमिट रखी गई है, आयु सीमा रखी गई है। और सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के थ्रू किया जाएगा, कोई एग्जाम यहाँ पर नहीं होगा। तो दोस्तों ये रही बेसिक जानकारी। अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिल करना है तो नोटिफिकेशन में ही आपको यहाँ पर नीचे की साइड ऑफलाइन फॉर्म दिया गया है, इसकी प्रिंट आउट निकलवा कर और इसको पूरा फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो चिपकाना रहेगा और यहाँ पर आपकी पूरी जानकारी आपको फिल करनी रहेगी। आपका फादर नेम, आपका नेम जो कि आपके टेंथ के मार्कशीट में जो लिखा हुआ है वो पूरा नेम आपको यहाँ पर लिखना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ और सारी जानकारी आपको यहाँ पर लिखनी है। जैसे कि यदि आप रिटायर्ड पर्सन है तो डेट ऑफ रिटायरमेंट की यहाँ पर लिखनी है, नेशनलिटी यानी इंडियन आपको लिखनी है, आपकी कैटेगरी यदि आप S C, S T, O B और जनरल कैंडिडेट से हैं, यदि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं यानी फिजिकल हैंडीकैप्ड है तो आपका सर्टिफिकेट भी यहाँ पर शो करना चाहिए। तो ये सारी जानकारी है जो कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। और जो एड्रेस मैं आपको बताऊं, यहाँ पर आप ऊपर की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको एड्रेस ये दिया हुआ है पिन कोड के साथ। इस एड्रेस पे आपको इंडियन पोस्टल के थ्रू इस फॉर्म को फिल करके और टेंथ की मार्कशीट और आपको और आपकी क्वालिफिकेशन की मार्कशीट, आपकी कास्ट सर्टिफिकेट, यदि आप पीएच कैंडिडेट्स हैं यानी फिजिकल हैंडीकैप्ड है तो आपका फिजिकल हैंडीकैप्ड सर्टिफिकेट के सारे सर्टिफिकेट आपको जेरोक्स के साथ इस इस फॉर्म को फिल कर करके इस एड्रेस पे आपको इंडियन पोस्टल के थ्रू पोस्ट करना रहेगा। तो दोस्तों ये रही अप्लाई मोड। तो यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे कोई नया गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद।